अगर आपको प्राइवेट बैंक में जॉब लेनी है और आपको समझ में नहीं आ रहा है कि कौन सी पोस्ट पे लें, तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होने वाला है। मेरा नाम जुनैद है और हाँ, स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैं पाँच पोस्ट डिस्कस करने वाला हूँ और ये पाँच की पाँच पोस्ट बहुत तगड़ी है, बहुत अच्छा पैसा मिलने वाला है यहाँ पे, बहुत अच्छे इंसेंटिव मिलने वाले हैं यहाँ पे, साथ ही साथ जो बोनसेस हैं, ठीक है, और इसके अलावा जो चीज़ें होती हैं वो सब कुछ यहाँ पे बहुत अच्छा मिलने वाला है। तो मेरी रिक्वेस्ट आपसे सिर्फ इतनी है, अगर आपका इंटरेस्ट है प्राइवेट बैंक में जाने का या देखने का, चीज़ों को करने का, तो इस वीडियो को देख सकते हो, ठीक है। सब्सक्राइब नहीं किया कर सकते हो क्योंकि ये फ्री ऑफ कॉस्ट है और आप ही के लिए है। चलिए हम यहाँ पे एक एक करके पोस्ट के बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे पोस्ट नंबर फाइव की, और ये है सेल्स मैनेजर। सेल्स मैनेजर जो होता है वो सेल्स को मैनेज कर रहा होता है, सेल्स भी कर रहा होता है। अच्छा, मैं आपको ना थोड़ा-थोड़ा बताता भी चलूँगा कि किस पोस्ट पे क्या काम हो रहा होता है। सबसे पहले सेल्स मैनेजर की अगर हम बात करें कि भैया क्या काम करता है ये बंदा, तो बैंकिंग प्रोडक्ट को सेल करना इसका एक्चुअली काम होता है, ठीक है। क्या-क्या प्रोडक्ट हो सकते हैं अगर थोड़ा सा बताने की कोशिश करूं यहाँ पे, जैसे क्रेडिट कार्ड, कई बार डेबिट कार्ड, म्यूचुअल फंड्स भी कई बार होते हैं, और कुछ तरीके की पॉलिसीज होती हैं, बीमा होता है, एफडी होती है, एंड इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो एक सेल्स मैनेजर सेल कर रहा होता है। सेल्स मैनेजर का काम सिर्फ सेल्स करना नहीं है, चीज़ों को मैनेज करना भी है, ठीक है। तो अगर आप सेल्स मैनेजर लगते हो तो आप चीज़ों को मैनेज भी कर रहे होंगे, एक टीम आपको मिलेगी, उसको प्रॉपर इंफॉर्मेशन देनी होगी, कैसे नहीं बेटा ऐसा काम करना है, इतनी चीज़ें आपको करनी ही करनी है, फॉलो अप लेना ही है आपको चीज़ों का, इतने बजे जाना है तो जाना है, मतलब ये सारा गाइडेंस आप दे रहे होंगे अपनी टीम को और इंप्रूवमेंट ला रहे होंगे सेल्स के डिपार्टमेंट में, ठीक है। सैलरी की अगर हम बात करें कि कितनी सैलरी हमें मिल सकती है यहाँ पे, तो भाई दस हज़ार, बारह हज़ार, तेरह हज़ार, पंद्रह हज़ार से स्टार्ट हो जाती है यहाँ पे सैलरी। और लिमिट क्या है वो मुझे भी नहीं पता, क्योंकि लाख प्लस पैसे यहाँ पे कमा रहा होता है एक सेल्स मैनेजर। तो अगर आपका ड्रीम है बैंकिंग फील्ड में तो आप यहाँ से स्टार्ट कर सकते हो और आगे जा सकते हो। सेल्स मैनेजर के ऊपर हमने एक कंप्लीट वीडियो बनाई है, आई बटन में वीडियो लगा देंगे, आप उसको देखना मत भूलिएगा। बात करते हैं दूसरी पोस्ट की जो सबसे इंपॉर्टेंट है मेरी लिस्ट में, वो है क्रेडिट मैनेजर। देखिए क्रेडिट मैनेजर के ऊपर भी एक कंप्लीट वीडियो है, लिंक उसका भी आपको आई बटन में मिलेगा। लेकिन क्रेडिट मैनेजर कुछ ऐसे काम करता है जो बहुत ही स्पेसिफिक है, मतलब वही करेगा, कोई और बंदा देखो करने को जब कोई नहीं होता है तो करना पड़ता है। लेकिन क्रेडिट मैनेजर की जो जॉब रोल है ना वो बहुत अच्छी है और बहुत अच्छा यहाँ पे पैसा भी देखने के लिए मिलता है। अगर मैं बात करूँ सैलरी की, तो एक फ्रेशर क्रेडिट मैनेजर की सैलरी ना पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस हज़ार रुपये से स्टार्ट होती है। एंड की बात नहीं करते यहाँ पे, क्योंकि एंड प्राइवेट बैंक में ना नहीं होता है कुछ, क्योंकि यहाँ पर होता है टारगेट, और टारगेट को कंप्लीट करने के बाद जो भी ऊपर की चीज़ें चल रही होती हैं उसमें बोनसेस, इंसेंटिव्स, ये सारी चीज़ें आपको देखने के लिए मिलती है। तो सैलरी को समझना ऐसे बड़ा मुश्किल है। अगर किसी की सैलरी फिक्स है तीस हज़ार रुपये और उसको एक इंसेंटिव है, एक बोनसेस है कहीं ना कहीं चीज़ों के इंक्लूडेड है, तो उसकी सैलरी पैंतालीस पचास के लगभग पहुँच जाती है, ठीक है। प्राइवेट बैंक की बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पे, तो समझ के चलना। क्रेडिट मैनेजर की अगर मैं जॉब रोल की बात करूँ तो यहाँ पे काम होता है लोन वगैरह से रिलेटेड। मान लो कोई बंदा आया है, उसने अपनी प्रोफाइल दी है, तो आपको चेक करना है कि इस बंदे को लोन देना चाहिए नहीं देना चाहिए, इसकी क्रेडिट हिस्ट्री है क्या, सिबिल स्कोर कैसा जा रखा है, आज से पहले जो लोन लिया था उसकी क्या हिस्ट्री है, लोन दें ना दें, आप उसकी फाइल को रिजेक्ट करेंगे या फिर पास आउट करेंगे चीज़ों के लिए। तो यहाँ पर भी बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी वाला काम है। तो अगर आपकी एज कम है, लोन बुद्धि है, कहीं ना कहीं ऐसे लड़कों में ज़्यादा रहते हैं आप, यारी दोस्ती ज़्यादा करते हैं, मतलब सीरियस नहीं है चीज़ों को लेके, तो ये पोस्ट आपके लिए नहीं है जनाब। थोड़ा सा कहीं ना कहीं आप सब्र करिए और थोड़ा सा मेच्योर होइए, फिर चीज़ों के लिए आगे आ जाइए। अब बात करते हैं पोस्ट नंबर तीन की, और ये जो पोस्ट है ना दोस्तों, ये पोस्ट भी अपने आप में मायने रखती है, बहुत इंपॉर्टेंट है और यहाँ पर सैलरी अच्छी मिलती है। कौन सी है भैया? Personal banker. देखो जैसे नाम से पता चल रहा है, अगर हम इसके काम की बात करें, पर्सनल बैंकर यानी कि थोड़ी चीज़ें ये बंदा पर्सनल करवा रहा होता है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, ज़्यादातर चीज़ें जो हो रही होती हैं वो लोन के रिगार्डिंग चल रही होती हैं। जैसे क्रेडिट मैनेजर की जॉब प्रोफाइल है, ऑलमोस्ट सेम सेम सी है, लेकिन बहुत डिफरेंट है चीज़ों में, सबका काम अलग है, लेकिन हाँ काम ऑलमोस्ट एक है, समझ रहे हो ना बात। हाँ, तो यहाँ पर भी बहुत सारे फायदे हैं काम करने के। एक बंदे की फेस वैल्यू होती है, बैंक के अंदर बैठा हुआ काम कर रहा होता है, और ये फ्रंट ऑफ जॉब है, ठीक है। आप फ्रंट पे बैठ के काम कर रहे होंगे, चीज़ों को रिजेक्ट करना यहाँ पे करेंगे सामने, बैक ऑफिस वाली ये जॉब नहीं है। तो इसकी अगर हम सैलरी की बात करें तो पर्सनल बैंकर की सैलरी पच्चीस तीस हज़ार रुपये से स्टार्ट हो जाती है, प्राइवेट बैंक की बात कर रहा हूँ मैं, एच डी एफ सी वगैरह में। और काम करना पड़ेगा भाई साहब, पच्चीस हज़ार बंदा कोई दे रहा है तो काम लेगा वो आपसे। आपको ना यहाँ पे प्रॉब्लम बहुत सारी आएंगी, तो उन प्रॉब्लम को सॉल्व करना है आपको। एक बंदे ने नेट बैंकिंग ली, उसको समझ नहीं आ रहा कैसे चलाएं, वैसे तो यूट्यूब पे बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन आपको फ़ोन लेके उसको समझाना पड़ेगा कि भैया जी ऐसे कर लो, ठीक है। तो ये चीज़ें बेसिकली आपको बहुत अच्छे से पता हो। बात करते हैं सेकंड पोस्ट की, और ये जो पोस्ट है ना, ये फ्रेशर्स के लिए तो बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन यहाँ पर जो तनख्वाह होती है ना भाई, बहुत अच्छी तनख्वाह होती है, नब्बे नब्बे हज़ार, एक एक लाख, दो दो लाख, डेढ़ डेढ़ लाख, तीन तीन लाख रुपए तक तनख्वाह होती है। ब्रांच मैनेजर छोटा शब्द नहीं है, बहुत बड़ी चीज़ है। एक ब्रांच है, उसका आप मैनेजर हो, जिसके अंडर कौन-कौन काम कर रहा होगा, ये सारे बंदे, ठीक है। Sales manager, sales officer, sales executive, कहीं ना कहीं क्रेडिट मैनेजर भी, कहीं ना कहीं आपका पर्सनल बैंकर भी, रिलेशनशिप मैनेजर भी। तो अगर आपका, आपको जॉब ही करनी है ना, तो भाई कोशिश करो यहाँ पे लगे, ठीक है। सैलरी बताने की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ब्रांच के मैनेजर हैं आप, पहली चीज़। और दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आप यहाँ पे डायरेक्टली ऐसे ब्रांच मैनेजर नहीं लग सकते, कहीं ना कहीं असिस्टेंट मैनेजर लगना पड़ेगा बैंक के अंदर, फिर वहाँ से चीज़ें थोड़ी प्रमोट होंगी और आप एक ब्रांच में मैनेजर लग पाएंगे।
तो ये था पोस्ट नंबर दो। अब बात करते हैं पोस्ट नंबर एक की। तो यहाँ पे जो एक नंबर की पोस्ट है वो है रिलेशनशिप मैनेजर। रिलेशनशिप मैनेजर भी अपने आप में एक बहुत तगड़ी पोस्ट है। सैलरी यहाँ पर भी 20, 22, 25 हज़ार रुपये से स्टार्ट हो जाती है एक फ्रेशर की, अगर अच्छी पढ़ाई की है तो। लेकिन बहुत सारे लड़कों का, बहुत सारी लड़कियों का यही सवाल आता है, भैया सेल करनी पड़ेगी क्या? तो भाई साहब और बहन जी, अगर आप ब्रांच में मैनेजर भी लग रहे हो प्राइवेट बैंक में तो सेल से निकालनी पड़ेगी, इट्स क्लियर. लेकिन दोस्तों हर चीज़ का तरीका होता है, हर चीज़ का एक नियम होता है काम करने का। किसी भी चीज़ को अगर आप ऐसे डायरेक्टली करोगे, नियम के साथ नहीं करोगे तो दिक्कत आनी है। अच्छा ठीक है, मान लिया। तो इन पांच पोस्ट पे आप जॉब ले सकते हो बहुत अच्छे तरीके से। इन पांच की पांच पोस्ट पर हमने वीडियोस बना दिए हैं, किस पोस्ट पे क्या काम होता है, कितनी सैलरी मिलती है, टाइमिंग क्या होती है, साथ ही साथ बोनसेस क्या हैं, इंसेंटिव क्या है, और इसके अलावा इंपॉर्टेंट बात, हम कैसे इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, और इंटरव्यू के कुछ क्वेश्चन भी हमने यहाँ पे रखे हैं आपके लिए कि अगर आपको पर्सनल बैंकर बनना है तो उसमें इंटरव्यू कैसे क्रैक कर सकते हैं, कैसे इंटरव्यू के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्या काम हो रहा है, सब कुछ हमने बताया हुआ है। तो आपको इन पांच ही पांच वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल के देंगे, आप देखना मत भूलिएगा। और हाँ, ये पांच ही पांच पोस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं मानता हूँ ये ए वन है। सबसे पहली पोस्ट जो मैंने यहाँ पे बताई थी ना, नंबर पाँच पे जो है वो सेल्स मैनेजर की बहुत अच्छी पोस्ट है, बहुत काम है और बैंकिंग फील्ड में बहुत तगड़ी हायरिंग चल रही है, तो आप जाके अप्लाई कर सकते हो और जॉब इजीली मिल जाएगी भाई, ठीक है। फिलहाल दोस्तों इस वाले वीडियो में इतना ही। सब्सक्राइब कर सकते हैं आप इस चैनल को अपने लिए, और इंस्टेंट रिप्लाई आपको चाहिए तो वो मिलेगा इंस्टाग्राम पे, लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स।